नमस्कार, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हिंदी साहित्य के सभी कालखंडों के प्रश्नों को लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ और ये सभी प्रश्न आपके हिंदी प्रतियोगी परीक्षा के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है। वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य ही सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक ज़रूर कर दें। आइए शुरू करते हैं प्रश्नों के क्रम को। पहला प्रश्न है, भारतीय आर्य भाषाओं में विकास के कितने चरण हैं? ध्यान रहे, आर्य भाषा में विकास के चरण को पूछा जा रहा है। तो अगर हम भाषा के विकास के चरण को देखें तो सबसे पहले संस्कृत भाषा आएगा, संस्कृत, उसके बाद आएगा पाली, पाली के बाद क्या आएगा? प्राकृत। यहाँ पर स्क्रीन छोटा है इसलिए मैं नहीं लिख पा रही हूँ, लेकिन प्राकृत के बाद अपभ्रंश और अपभ्रंश के बाद हिंदी। तो इस प्रकार से भाषाओं का विकास हुआ है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, हिंदी में किस विद्वान ने प्राकृत को मिली भाषा तथा संस्कृत को कठोर भाषा कहा है? तो ऐसा कहने वाले राजशेखर विद्वान थे जिन्होंने प्राकृत को मिली भाषा और संस्कृत को कठोर भाषा कहा है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अपभ्रंश में रामकाव्य के प्रथम कवि कौन है? तो रामकाव्य लिखने वाले प्रथम कवि स्वयंभू है। इनकी रचना पौम चरयु बहुत ही प्रसिद्ध है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पौम चरयु ये हिंदी साहित्य को पढ़ने वाले के लिए प्रसिद्ध है। ऐसे मुझे नहीं पता कि इसे लोग कितना पसंद करते हैं और कितने लोग इसके बारे में जानते हैं। चलिए बढ़-, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, हिंदी में हिंदी साहित्य का इतिहास सबसे पहले किसने लिखा? तो शिव सिंह सेंगर ने हिंदी में हिंदी साहित्य का इतिहास सबसे पहले लिखा। तो सबसे पहले हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले में शिव सिंह सेंगर का नाम आता है, तो इसे आपको याद रखना है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास किसने लिखा? तो आधा इतिहास सुमन राजे ने लिखा है। अगला प्रश्न है, रीतिकाल को अंधकार काल किसने कहा है? तो रीतिकाल को अंधकार काल त्रिलोचन ने कहा है। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास के लेखक कौन है? तो विश्वनाथ त्रिपाठी हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास के लेखक हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी की पहली कहानी लेखिका का नाम क्या है? तो बंग महिला हिंदी की पहली कहानी लेखिका है और इन्हें आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी इनकी जो एक कहानी है इंदुमती, इसको हिंदी की प्रथम कहानी मानते हैं द्विवेदी जी। तो इससे भी प्रश्न बन सकता है कि इंदुमती को प्रथम कहानी मानने वाले आचार्य का नाम बताए, तो वे हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद्र के किस उपन्यास का पात्र सूरदास है? तो प्रेमचंद्र के रंगभूमि नामक उपन्यास का पात्र सूरदास नामक नायक है। अगला प्रश्न है, सिद्धों ने किस भाषा शैली की रचनाएं की? तो सिद्धों ने संध्या भाषा शैली में रचनाएं की। अगला प्रश्न है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने संधिकाल का समय क्या माना है? तो रामकुमार वर्मा ने संधिकाल का समय 750 से 1000 तक माना है। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को जयकाल किसने कहा? तो जयकाल कहने वाले रमाशंकर शुक्ल रसाल हैं। अगला प्रश्न है, घुटन रचना का संबंध किस विधा से है? तो घुटन रचना का संबंध ये आत्मकथा नामक विधा से है। अगला प्रश्न है, गर्दिश के दिन आत्मकथा के लेखक कौन है? तो गर्दिश के दिन आत्मकथा के लेखक कमलेश्वर हैं। कमलेश्वर का यह आत्मकथा है गर्दिश के दिन। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक माने जाते हैं, तो वल्लभाचार्य पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक माने जाते हैं। प्रश्न है, हिंदी के किस साहित्यकार को सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार और सर्वप्रथम, तो हिंदी में सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार सुमित्रानंदन पंत को 1968 ईस्वी में मिला था। और पंत की किस रचना पर इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था ये भी जानना चाहिए आपको। तो चिदम्बरा नामक इनका रचना है, इस पे इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। और इसके बाद रामधारी सिंह दिनकर को सन 1972 में उर्वशी पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था और अज्ञेय को सन 1978 में कितनी नावों में कितनी बार पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। और महादेवी वर्मा को सन उन्नीस सौ बेरासी में यामा पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो कंठस्थ होते हैं, तो उससे मैं आपको बता दी, लेकिन ये सन वाइज इसको आपको याद रखना चाहिए क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है। रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत, अज्ञेय और महादेवी वर्मा, इन चार, चारों को तो आप जरूर ही याद कर ले। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, शब्दार्थो शरीर दावत काव्यम, यह परिभाषा किसने दी है? तो ये परिभाषा वामन ने दी है, शब्दार्थ शरीर दावत। अगला प्रश्न है, हिंदी के प्रथम दैनिक समाचार पत्र का नाम क्या है? तो हिंदी के प्रथम दैनिक समाचार पत्र उदंड मार्तंड। उदंड मार्तंड का समय है, इसका प्रकाशन कब हुआ था? तो 1826 ईस्वी। और इनके ये जो पत्रिका थी तो कलकत्ता से प्रकाशित होती थी और साप्ताहिक पत्रिका थी। इसके संपादक थे पंडित जुगल किशोर। तो ये भी याद रखना है आपको। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अवधी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो अवधी को कौशली नाम से भी जाना जाता है, अवधी भाषा को। अगला प्रश्न है, स्नेह लीला के रचनाकार कौन है? तो स्नेह लीला के रचनाकार विष्णुदास है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। आदिकालीन साहित्य का प्रमुख रस है, तो आदिकाल साहित्य का प्रमुख रस वीर रस है। इसमें जितनी भी रचनाएं हुई वो वीर रस प्रधान रचनाएं हुई। तो जिस रस की प्रधानता होती है उसी को माना जाता है, तो वीर रस प्रधान रचनाएं हुई आदिकाल में। अगला प्रश्न है, मनोविश्लेषणवाद कवि किसे माना जाता है? तो अज्ञेय को मनोविश्लेषणवादी कवि माना जाता है। मनोविश्लेषणवादी कवि में कई सारे कवि आते हैं, लेकिन अज्ञेय का नाम प्रथम आता है। अगले प्रश्न को देखते हैं, हिंदी का सबसे प्राचीन छंद कौन सा है? तो हिंदी का सबसे प्राचीन छंद दोहा माना जाता है। अगला प्रश्न है, कौन सा कवि तार सप्तक में नहीं है? तो देखिए यहाँ पर हो सकता है कि चार ऑप्शन दिया हो, इसलिए क्योंकि तार सप्तक तो सात कवियों का समूह था, तो इसमें अज्ञेय ने इसका संपादन किया था और ज़रूरी नहीं है कि सभी के सभी तार सप्तक में कवि सम्मिलित ही हो, तो उसके अनुसार से यहाँ पर ये उत्तर दिया हुआ है कि रामधारी सिंह दिनकर। तो आपको ये याद रखना है कि रामधारी सिंह दिनकर जो थे ये तार सप्तक में नहीं थे और ये राष्ट्रवादी कवि माने जाते हैं, इसे भी याद रखना होगा आपको। अगला प्रश्न है, रामायण महानाटक 1610 की रचयिता है। तो रामायण नामक जो नाटक था जो 1610 ईस्वी में रचयित इसकी रचना हुई, तो इसके लेखक कौन थे? तो प्राणचंद चौहान सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कबीर की भाषा को सधुकरी किसने कहा? तो कबीर की भाषा को सधुकरी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनकी भाषा को सधुकरी कहा। अगला प्रश्न है, कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी किसने कहा? तो पंचमेल खिचड़ी बाबू श्याम सुंदर दास ने इनकी भाषा को पंचमेल खिचड़ी कहा। अगला प्रश्न है, द्विवेदी युग का कवि नहीं है। देखिए यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हुआ है। द्विवेदी युग के कवि नहीं है अंबिका दत्त व्यास। अगला प्रश्न है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की प्रथम रचना है कृषक शतक। देखिए कई बार ऐसे प्रश्न आते हैं जिस पे जो प्रश्न विवादित होते हैं, किसी कवि ने किसी रचना को प्रथम माना है किसी लेखक के और किसी ने किसी और को माना है, तो इस प्रकार से ऐसे प्रश्न थोड़ा सा भ्रमित करने वाले होते हैं, तो इससे आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है, क्योंकि आपको प्रश्न को देखकर उसके ऑप्शन के अनुसार ही सही उत्तर को चयन करना होगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। आनंद अरुणोदय किसकी रचना है? तो प्रेमधन की रचना है ये आनंद अरुणोदय। अगला प्रश्न है, भारतेंदु की कविता की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? तो इनकी कविता की सबसे बड़ी विशेषता है कि प्राचीन और नवीन का समन्वय। अगला प्रश्न है, कामायनी में श्रद्धा किसका प्रतीक है? तो कामायनी में श्रद्धा हृदय की प्रतीक है। अगला प्रश्न है, हिंदी हिंदी में स्वच्छंद छंद के प्रथम प्रयोगकर्ता कौन है? तो स्वच्छंद छंद के प्रयोगकर्ता निराला माने जाते हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अगला प्रश्न है, छायावादी कवि का रुद्र किसे कहा जाता है? तो छायावादी कवि जिन्हें रुद्र कहा जाता है वे है निराला। अगला प्रश्न है, लोकायत किस प्रकार की रचना है? तो लोकायत ये प्रबंध काव्य है सुमित्रा नंदन पंत का। अगला प्रश्न है, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी छायावादी जनक किसे माने हैं? तो ये सुमित्रा नंदन पंत को छायावाद का जनक माने हैं आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी। अगला प्रश्न है, छायावाद को चित्र भाषा शैली किसने कहा है? तो रामचंद्र शुक्ल ने छायावाद को चित्र भाषा शैली कहा है। अगला प्रश्न है, जगन्नाथ दास रत्नाकर किस उपनाम से उर्दू में कविता लिखते थे? तो उर्दू में ये जकी नाम से कविता लिखते थे, इनका ये उपनाम है जकी। किसका? जगन्नाथ दास रत्नाकर का। अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम सूफी कवि कौन है? तो हिंदी का प्रथम सूफी कवि मुल्ला दाऊद है। अगला प्रश्न है, श्री गुरु ग्रंथ साहिबा का संकलन किसने किया? तो गुरु ग्रंथ साहिबा का संकलन करने वाले अर्जुन देव है। अगला प्रश्न है, लखनऊ में प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो प्रेमचंद्र ने प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। अगला प्रश्न है, खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई है? तो खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति अरमाइक शैली से हुई है। प्रश्न है, अंततः व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो अंततः व्यंजनों की संख्या चार है। अगला प्रश्न है, मानक हिंदी से क्या तात्पर्य है? तो मानक हिंदी साहित्यिक पुस्तकों की भाषा है। अगला प्रश्न है, मेवाती किस उपभाषा वर्ग की बोली है? तो मेवाती राजस्थानी हिंदी उपभाषा वर्ग की बोली है। अगला प्रश्न है, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन किया गया है? तो इसमें हिंदी के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं। अगला प्रश्न है, ग्वालियर की बोली है। तो ग्वालियर की बोली बुंदेली है। अगला प्रश्न है, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? तो अपभ्रंश को पुरानी हिंदी चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने कहा है पुरानी हिंदी। अगला प्रश्न है, संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है? तो इसमें भोजपुरी शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, रोला छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है? तो 24 मात्राएं होती है। अगला प्रश्न है, नामवर सिंह किस कृति के लेखक हैं? तो नामवर सिंह दूसरी परंपरा की खोज नामक कृति के लेखक हैं। प्रश्न है, द्वापर किसकी प्रसिद्ध कृति है? तो द्वापर ये मैथिली शरण गुप्त की प्रसिद्ध कृति है। अगला प्रश्न है, भाषा की प्रकृति कैसी होती है? तो भाषा की प्रकृति कठोर, कठिन से सरल की ओर होती है। प्रश्न है, प्रेमचंद्र घर में शीर्षक से प्रेमचंद की जीवनी किसने लिखी? तो शिवरानी देवी ने प्रेमचंद घर में शीर्षक से प्रेमचंद्र की जीवनी लिखी और ये इनकी पत्नी थी। अगला प्रश्न है, बट वृक्ष की छाया में जीवनी किसकी है? बट वृक्ष की छाया में जीवनी किसके जीवन पर आधारित है? तो ये अमृतलाल नागर के जीवन पर आधारित जीवनी है। अगला प्रश्न है, अकाल पुरुष गांधी जीवनी के लेखक कौन है? तो अकाल पुरुष गांधी जीवनी के लेखक जैनेन्द्र कुमार हैं। प्रश्न है, माटी की मूर्ति किस विधा से संकलित है? तो ये रेखा चित्र है रामवृक्ष बेनीपुरी की। अगला प्रश्न है, हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा किसने, कितने भागों में विभाजित है? तो इनकी आत्मकथा चार भागों में विभाजित है। अगला प्रश्न है, शब्दार्थ को काव्य शब्दार्थ हो काव्यम यह परिभाषा किसने दी? तो ये रुद्रट ने ये परिभाषा दी है। प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम पहले नाट्य शास्त्र में कितने अलंकारों का उल्लेख किया गया है? तो ना पहले नाट्यशास्त्र में चार अलंकारों का उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम गद्यकार कौन था? तो हिंदी का प्रथम गद्यकार लल्लू लाल। अगला प्रश्न है, भुक्तिवाद की अवधारणा किसकी है? तो ये भट्टनायक की अवधारणा है भुक्तिवाद। प्रश्न है, कुटज के रचयिता कौन है? तो कुटज हजारी प्रसाद द्विवेदी का ललित निबंध है। अगला प्रश्न है, शेष कादम्बरी के रचयिता है? तो अलका सरावगली शेष कादम्बरी के रचयिता है। प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल ने करुण रस का अस्थायी भाव माना है? तो उन्होंने करुण रस का अस्थायी भाव करुणा माना है। अगला प्रश्न है, भोला राम का जीव किस विधा की रचना है? तो भोला राम का जीव यह व्यंग विधा की रचना है, हरिशंकर परसाई की रचना है। प्रश्न है, भारतीय हिंदी को हिंदी का प्रथम निबंधकार किसने माना है? तो प्रथम निबंधकार शिवदान सिंह चौहान ने भारतीय हिंदी को हिंदी का प्रथम निबंधकार किसने माना है? शिवदान सिंह चौहान ने माना है। प्रश्न है, तुम चंदन हम पानी निबंध के रचनाकार कौन है? तो विद्यानिवास मिश्र इस निबंध के रचनाकार है, तुम चंदन हम पानी। प्रश्न है, कौन को एक खंड काव्य है? पार्वती मंगल ये खंड काव्य है। प्रश्न है, किस रचनाकार को छायावाद का मैनिफेस्टो कहा जाता है? तो छायावाद का मैनिफेस्टो पल्लव को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, बादल को निराला ने बादल राग में किसका प्रतीक माना है? तो उन्होंने कांति दूत का प्रतीक माना है। अगला प्रश्न है, हिंदी का पहला उपन्यास आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किसे माना है? तो परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास के द्वारा रचित इसे इन्होंने हिंदी का पहला उपन्यास माना है। प्रश्न है, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ हुआ? तो मॉरिशस में प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ। अगला प्रश्न है, अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है? तो शंकराचार्य अद्वैतवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, लक्ष्मीपुरा नामक रिपोर्ताज के लेखक हैं शिवदान सिंह चौहान। प्रश्न है, ब्रजभाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? तो ब्रजभाषा का विकास सौरसैनी अपभ्रंश से हुआ है। अगला प्रश्न है, आदिकाल को अपभ्रंश काल किसने कहा? तो अपभ्रंश काल आदिकाल को धीरेन्द्र वर्मा ने कहा। अगला प्रश्न है, वीर रस प्रधान रचना में गुण होता है ओज। प्रश्न है, छायावाद की मूल चेतना किस शब्द समूह से अधिक व्यक्त होती है? तो प्रकृति का मानवीकरण शब्द समूह से अधिक व्यक्त होती है छायावाद की मूल चेतना। प्रश्न है, चौरासी वैष्णव की वार्ता किसकी रचना है? तो ये गोकुलनाथ की रचना है। प्रश्न है, अवध विलास के रचनाकार कौन है? अवध विलास के रचनाकार लालदास हैं। अगला प्रश्न है, राजेंद्र प्रसाद की आत्मकथा है, तो इनकी आत्मकथा है सत्य की खोज। अगला प्रश्न है, हिंदी में रिपोर्ताज विधा के जनक हैं, तो रिपोर्ताज विधा के जनक शिवदान सिंह चौहान है। प्रश्न है, अष्टछाप का कवि नहीं है, तो नाभादास ये अष्टछाप के कवि में नहीं आते हैं। अगला प्रश्न है, कविता जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है, यह किसने कहा है? तो रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि कविता जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, रसवादी आचार्य नहीं है, तो वामन ये रसवादी आचार्य नहीं है। प्रश्न है, एकाग्रता और अभ्यास से उत्पन्न शक्ति को काव्य हेतु किसने माना है? तो राजशेखर ने एकाग्रता और अभ्यास से उत्पन्न शक्ति को काव्य हेतु माना है। अगला प्रश्न है, जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त हो जाए वहाँ कौन सा अलंकार होता है? तो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है वहाँ पर। अगला प्रश्न है, इलाचंद्र जोशी के उपन्यासों में यथार्थवाद का रूप मिलता है। उनका उपन्यास मनोवैज्ञानिक है। प्रश्न है, हिंदी साहित्य का प्रथम स्वतंत्रतावादी कवि कौन है? तो श्रीधर पाठक प्रथम स्वतंत्र स्वच्छंदतावादी कवि हैं, स्वच्छंदतावादी। अगला प्रश्न है, भरत मुनि ने काव्य गुणों की संख्या कितनी माना है? तो भरत मुनि ने काव्य गुणों की संख्या दस माना है। प्रश्न है, छंदमाला के रचयिता कौन है? तो केशवदास छंदमाला के रचयिता हैं। सही उत्तर हो जाएगा केशवदास छंदमाल के रचनाकार हैं। अगला प्रश्न है, अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? तो अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक भामह है। प्रश्न है, छाले नामक चौंतीसवां संचारी भाव किसने माना है? तो देव कवि ने चौंतीसवां संचारी भाव माना है। प्रश्न है, मीरा की भक्ति मानी जाती है तो इनकी भक्ति माधुर्य भाव की मानी जाती है। अगला प्रश्न है, मृगावती किसकी रचना है? तो ये रचना कुतुबन की है। अगला प्रश्न है, पश्चिमी हिंदी की भाषा नहीं है तो पश्चिमी हिंदी की भाषा मैथिली नहीं है। अगला प्रश्न है, किस क्षेत्र में ब्रज भाषा नहीं बोली जाती? तो ब्रज भाषा झांसी में नहीं बोली जाती है। प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद का प्रथम नाटक है तो इनका प्रथम नाटक है सज्जन। अगला प्रश्न है, समस्या प्रधान समाधान नाटकों की रचना किसने की? तो लक्ष्मी नारायण मिश्र ने समस्या प्रधान नाटकों की रचना की। अगला प्रश्न है, हिंदी प्रदीप का संपादन कार्य किसने किया? तो बालकृष्ण भट्ट ने प्रदीप नामक पत्रिका का संपादन कार्य किया। अगला प्रश्न है, आधे अधूरे किसकी नाटक हैं? तो मोहन राकेश का आधे अधूरे नाटक हैं। अगला प्रश्न है, कवि और कविता निबंध के लेखक हैं। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी कवि और कविता निबंध के लेखक हैं। अगला प्रश्न है, आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक कौन है? तो सरदार पूर्ण सिंह आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक Hindi Sadhan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अवश्य सब्सक्राइब कर ले और लाइक ज़रूर कर दें।